जैलो प्रेंट ऐरन व्यक्ति चनल हिंदिस ओटन पर्कारक्ष्टित लिक्षण परने के लिए में यूट्यूब चनल हिंदिस ओटन डिक्षण को सब्सक्राइब करें और वीडियों को ज्यादा ज्यार करें तापके आप जो एक ती स्टनों का फी कोर्सर उसके लिए अधर बूल बन से और यदि आप इस पर करें डिक्टेशन के ओपना चाहते हैं तो अभी जाकर करें तो अभी जाकर के तुरांथ वाट्सप ग्रूप प्रेम टेलिग्राम चनल जोइन करें आज के डिक्टेशन के गति असी सब्द्र प्रिजबनाट और है डिक्टेशन दिपक प्रकासन की बूप में तो चले डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं डिक्टेशन स्टार्ट होगी पांस सेगंड बाद में मान्यवर जिस विशय पर चर्चा हो रही है उस विशय का हमारे देश के जन जीवन से हमारे देश के लोक तंत्र से और हमारे देश की कानून और व्यवस्था से सिधा संबंद है यही कारण है कि आजादी के बाद और आजादी के पहले इस विशय पर हमारे देश के जो राजनितिग्य और सिच्छा सास्त्री हैं जो इस विशय में रूची रखते हैं और मान्यवर जो हमारे देश के प्रसासक रहे हैं उन सबने समय समय पर हमारी जो सिक्षा पद्धती है उसमें आमूल चूल परिवर्तन की पहल की है इस विशय के बारे में काफी गंभीर चिंतन हुआ है आज भी अगर हम इस इस्थिती पर विचार करें की हमारे देश में सिक्षा पद्धती का क्या प्रभाव है तो हम देखते हैं की चारो और हमारे जितने भी विश्व विद्याले हैं वेबंध हैं सब जगह जगडे हो रहे हैं यहां तक की विश्व विद्यालेयों में हिंसा और नाना प्रकार के जगडे फैल रहे हैं और ऐसा लगता है की ये सिक्षा के मंदीर नहीं है बलकि हिंसा और उपद्रो के इस्थान बन गए हैं मैं नहीं मानता हूं की इसमें विद्यार्थियों की गलती है यह हमारी सिक्षा पद्धती का दोस है इस प्रकार की सिक्षा पद्धती में सुधार होना ही चाहिए इस प्रकार की व्यवस्था हमारे देश के हित में नहीं हो सकती है और उसी का यह कारण है की सिक्षा पद्धती में परिवर्तन के बारे में हमारे यहां गंबीर चिंतन हो रहा है वर्तमान सिक्षा पद्धती अंग्रेजी राज्य की देन है लौड मैकाले ने हमारे देश में जिस प्रणाली को चालू किया था उसी का थोड़ा महुत्रूप आज भी मौजूद है 1968 में पिछले सासन ने सिक्षा की एक राष्ट्रिय निती की घोषणा की थी और यह निश्चय किया था कि उसमें समय समय पर सुधार और परिवर्तन होता रहेगा आज यह मां बड़े जोरों से है कि हमारी एक निश्चीत राष्ट्रिय निती सिक्षा के संबंध में होनी चाहिए राष्ट्रिय निती की घोषणा होना जरूरी है मैं यह कहना चाहूंगा कि राष्ट्रिय निती की घोषणा होने के पहले उसका सिधा संबंध जिन लोगों से है जिनका जिक्र मैंने उपर भी किया है संसद और जो सिक्षा से संबंधित छेत्र के लोग हैं उनके विचारों को सुनने के पस्चात ही इस पद्धती को लागू करना चाहिए क्योंकि सिक्षा पद्धती एक नाजुक विशय है और इसमें सुधार करने की काफी गुंजाईस है सुधार के परिणाम अच्छे निकलने चाहिए इसलिए बहुत सोच समझ कर नीती निर्धारित की जानी चाहिए स्टॉप झाल